नमस्कार मित्रो स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आपको पता होगा कि ये चैनल जिसमें हम हर तरह के वीडियो लाते रहते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही उप्योगी होते हैं और आपकी पर्सनल्टी को इंप्रूब करते हैं हम चाहत से उसका अपनी जिंदगी का भरपूर मजा लें तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि एफ नाम वाले लोगों के बारे में यानि कि एफ नाम वाले लोगों की पर्सनल्टी कैसे होती है और वो कैसे दिखते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखते रहें लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्क्राइब दही किया है तो प्लीज इस लाल रंग के बटन को जा करके अभी से सब्क्राइब कर दीजिए क्योंकि इसमें हम जबर्जस टिप्स लाते रहते हैं जो आपकी जानकारी के लिए बहुत ही अच्छी और उपयोगी होती है तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि F-naam वाले लोग कैसे होते हैं जब आप से पूछा जाता है कि आप कौन हो तो आप अपना नाम बताते हो इससे ये पता लगता है कि नाम इंसान की पहचान है यानि आपकी पहचान आपके न से हैं और नाम सो नहीं होता इता है वे अपने नाम से ही जाते हैं तो अगर हम इस तरह के एप वाले लोगों की बात करें तो वो कैसे होते यानि कि F तरह के लोग बैलन्स लाइफ दीते हैं तो यह अपनी जिम्भधारी होती है उसको काफी इंप्रॉटन्स देतें हैं जिसकी वज़ए से आपको समाज में काफी उन्नती मिलती है यानि की वो अगर कहा जाए यानि समाज आपको बहुत कुछ आ आपको बहुती मतलब महत्यपूर्पद पर भी पहुंचा देता है यानि कि आप अपनी मेहनत और अपनी जिम्मजारियों के बल पर काफी समाज में उपर जाते हैं आप हर चीज में दिमाग भुसाने की कोशिश करते हैं यानि कि आप बहुती क्रेटिव माइंड़ होते हैं जिस कराण से एक नाम वाले लोगों को थोड़ा सा एक फियर भी होता है यानि कि एक असफल्स होने का फियर भी रहता है जो कि गलत है आप खुद पर विश्वास ले हैं तो बहुती जादा काम्याब होते हैं अगर इनके लव लाइफ के बात की जाए तो यह लव लाइफ में बहुती बैलन्स होते हैं और इनकी सुर्वास प्रेम से होती है ठीक उसी तरह से आप इनके जीवन का अंत भी प्रेम से ही होता है यानि कि लव से ही होता है जीवन तो दोस्तों यह एफ नाम के बारे में कुछ पर्सनाल्टी के बारे में मैंने बताया जो कि मैंने बहुत सी जगे से study किया है और मैं कोई endymologist नहीं हूँ नहीं मैं कोई नेमologist हूँ लेकिन मैंने जो study किया है इसके जलिए मैंने आपकी कुछ information देने की courses किये तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको subscribe करिए और share करिए ताकि और लोगों को भी ये बात पहुंच आए यानि कि और लोगों तक भी ये जानकारी पहुंचे अभी के लिए धन्यवाद अगले वीडियो के लिए बाई बाई